Hello friends, welcome back to my new blog. Good evening. तो ये अभी शाम का वक्त है, करीब सात बजे का। तो यहाँ पास से सब्ज़ी भाजी लेके आए हुए थे, मार्केट गए थे। तो आज सब्ज़ी भाजी सब मतलब थोड़ी थोड़ी pav bhaji बनाने के लिए लेके आई थी इकट्ठा करके कि आज pav bhaji बनाना बहुत दिन से मतलब सोच रही थी कि लेके आऊँगी, क्योंकि गाजर हो गया, आलू हो गई, ये सब नई नई आने लगी है ना, तो उनको टेस्ट है ना अच्छा होता है। पर आलू नई नई नहीं मिली थी, पर आलू तो हमने वही वही यूज़ की जो पुरानी थी। बाकी की गोभी, पत्ता गोभी, और इनसे पूछ रही थी मैं कितना पत्ता गोभी डालूँ, तो मैं तो पूरी जो कटी रखी है ना उसको भी मैं डाल दे रही थी, पर ज़्यादा हो जाती। और दो गाजर मैं यहाँ पास कट करके डालूँगी, और गोभी थोड़ी सी हो गई, और बीन्स हो गया, मटर हो गया, ये सब चीज़ें, क्योंकि सब्ज़ी आजकल ना ठंडियों की सब्ज़ी जो होती है बहुत अच्छी आती है, चाहे पालक हो कुछ भी हो, आजकल ना सब्ज़ी की सही रहती है और प्राइस भी सही रहता है, इतनी ज़्यादा महंगी नहीं रहती। आ, तो यहाँ पर पहले सब्जियों को छील के काट के और रख लेती हूँ धोने के लिए। पत्ता गोभी मैंने पहले इसके जो पत्ते थे ऊपर के निकाल लिए हैं, और इसमें मीडियम साइज़ के मैंने तीन आलू लिए हैं। आलू से क्या है ना कि थोड़ा सा ग्रेवी थिक बनती है और अच्छी भी रहती है, जो भाजी बनती है वो अच्छी रहती है। तो इसीलिए सब सब्जियों को मैंने यहाँ पास कट कर लिया है और अब जल्दी से साफ़ कर लेते हैं। थोड़ी सी शिमला मिर्च रखी थी मेरे पास एक, तो उसको भी मैंने डाल दिया, पर बच्चों को नहीं बताया क्योंकि खासकर मयंक को उसको गोभी पसंद नहीं आती है। और सब सब्जियाँ मैंने अब डाल दी, सॉरी उसको शिमला मिर्च पसंद नहीं आती, गोभी खा लेता है। और सब सब्जियों को मैंने डाल के थोड़ा सा पानी डालूँगी, आधा गिलास से भी कम, क्योंकि ऑलरेडी इसमें पानी हो जाता है। और मटर छील के मैंने ले लिया है, एक पाव मैं मटर लेके आई थी, मटर अभी साठ रुपये है, तो मैं थोड़ी सी लेके आई थी कि बस आज के यूज़ के लिए। और इसमें चाहे तो आप थोड़ा सा ना नमक भी डाल सकते हैं सब्जियों के साथ ही, या बाद में मिला सकते हैं। तो एक साइड मैंने रख दिया पकने के लिए और दूसरे साइड क्योंकि मैंने टमाटर कुकर में नहीं डाला है तो टमाटर को पहले हल्का हल्का सा ना रोस्ट कर लूँगी थोड़ा थोड़ा सा, ताकि उसके जो छिलके हैं ना निकल जाए। नहीं तो छिलके फिर वे अच्छे से ना जब हम उसका भाजी बनाते हैं सब्जियों का ना तो अच्छे से वो नहीं हो पाता है। तो छिलका पहले मैं निकाल लूँगी, तीनों तीन टमाटर मैंने लिए हैं तो तीनों का छिलका निकाल के, और अच्छी बनती है क्योंकि फिर टमाटर ना एकदम घुल जाते हैं। और इसके बाद फिर मैं भाजी बनाने की तैयारी करने लगी हूँ। तो मैं आज क्या भूल गई थी लाने के लिए, बटर। बटर नहीं था मेरे पास क्योंकि ध्यान ही नहीं था बिल्कुल भी, तो मैंने यहाँ पास घी का उपयोग किया है। तो मैंने घी लिया था एक डेढ़ चम्मच के करीब, और उसमें डाल दिया लहसुन, प्याज, अदरक बारीक कट करके, चाहे आप पीस लीजिए चाहे कूट कर मतलब उसको कूट लीजिए। और बारीक कटा हुआ प्याज, प्याज को अच्छे से पका लेना है, मतलब कच्ची बिल्कुल नहीं रहने चाहिए।
इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर को। टमाटर को अच्छे से मतलब पूरा गला लेना, बिल्कुल भी टमाटर में मतलब कच्चा ना रहे। और इस बीच ये भी आ चुके थे kitchen में, तो साथ ही साथ लगे थे जो मसाले हैं, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, pav bhaji मसाला, ये सब चीज़ों को मैंने इस टमाटर के साथ ही डाल दिया है। और यहाँ पर सब्जियाँ सारी अच्छे से पक चुकी हैं, मैंने चेक भी कर लिया है। तो जो मसाले हैं ना, उन्हीं को टमाटर और प्याज के साथ ही पका लेते हैं अच्छे से, क्योंकि फिर सब्जियाँ डल जाएंगी ना तो फिर मसाले नहीं पक पाएंगे। और अच्छे से पूरा फेंट लेना है, क्योंकि प्याज और टमाटर का बिल्कुल भी मतलब लंस ना रहे और अच्छे से पक मतलब जब तक ऑयल सेपरेट ना होने लगे तब तक। और इसके बाद मैं अब इसमें डाल दिए हैं सब्जियाँ सारी। तो सारी को आप चाहे तो पूरे जो अभी करछुली से या छन्नी से किससे भी, पर मेरे पास जो मैश करने वाला होता है ना pav bhaji, वो था, तो उससे मैंने मैश किया है। और इसमें टाइम लगता है और क्या है कि थोड़ा सा ना वक्त भी लगता है सब्ज़ी को अच्छे से घोटने के लिए। और आप थोड़ा सा इसमें घी बटर और डाल सकते हैं। तो यहाँ पास मैंने घी डाला था, जो कि मैं मतलब शूट करना भूल गई, उस टाइम कैमरा बंद था तो समझ भी नहीं आया। और एक चम्मच के करीब मैंने इसमें घी डाला था। आपके पास बटर है तो आप बटर का यूज कर सकते हैं। और एक पूरा नींबू, आप अपने टेस्ट के अनुसार नींबू डाल सकते हैं, क्योंकि खटाई किसी किसी को नींबू नुकसान करता है, तो उसके हिसाब से आप नींबू इसमें ऐड कीजिए। तो एक नींबू था बड़ा साइज़ का, मैंने उसमें पूरा उसका रस निकाल दिया है। और इसको और अच्छे से, इसको फेंटने में मुझे बहुत टाइम लगा था, धीरे धीरे करके और अच्छे से फेंटा है मैंने इसको। और अभी ये गाढ़ा दिख रहा है ना, इसमें थोड़ा सा पानी डालना है, गर्म करके पानी डालना है, ताकि क्योंकि भाजी थोड़ी सी पतली होती है तो एकदम बहुत ज़्यादा गाढ़ी से आप लोगों को थिक दिख रही है। तो इसमें मैं थोड़ा सा क्या करूँगी, गर्म पानी करके और उबाल के, मतलब पानी कच्चा ना रहे, अच्छे से उबाल के डालना है। थोड़ी सी मैंने डाल दिया धनिया की पत्ती, थोड़ी धनिया पत्ती मैं लास्ट में डालूँगी जब इसको बंद कर दूँगी तब। और गरम मसाला, धनिया पत्ती एक बार लास्ट में। अब इसको देख रहे थे, मैं चेक कर रही थी कि पका कि नहीं। अब इसमें इसको और फेंट के फिर इसमें मैं डाल दूँगी पानी थोड़ा सा, जो कि अभी आप लोग आगे देखेंगे। और एक साइड मैं सेकने लगी हूँ पाव। अब बटर तो था ही नहीं, जैसे कि आप लोग बताया कि मैं भूल गई थी, और यहाँ पास में मिल भी नहीं रहा, बस मतलब मार्केट ही जाना पड़ता है थोड़ा सा दूर, तो इसलिए फिर मैं मतलब जाए कोई गया नहीं, ऐसा कुछ नहीं था कि चलो घी है, घी से काम चल जाता है, बच्चे घी खा लेते हैं, तो इसलिए ज़्यादा मैंने फिर जोड़ बटर में नहीं दिया। और अभी जैसे मैंने बोला था कि भाजी में पानी डालना है, तो मैं आप लोगों को आगे दिखाऊंगी, लगता है वो मैंने क्लिप जोड़ना भूल गई हूँ, तो कोई बात नहीं, कभी-कभी हो जाता है। तो अभी आप यहाँ पास देख, देख सकते हैं कि मतलब ठीक हो गई है, मतलब पतली थोड़ा, सॉरी पतली हो गई, थिक नहीं है, थोड़ा सा पतली हो गई है। और इस पर पानी करीब मैंने आधे गिलास से ज़्यादा डाला था, जो शायद वो मेरे से क्लिप मिस हो गई है, तो मैंने आप लोगों को दिखा नहीं पाई। और ये भी आ गए थे और मैं बच्चों को लगा के मतलब दे दिया थाली, और बट जो भी पाव है बाकी के सभी सेक लेती हूँ।
तो पाव क्या है ना, बटर से ही अच्छे लगते हैं सेकने के टेस्ट आता है। और मेरे पास रखी हुई थी मोमोज़ की चटनी, जो हम लोग मार्केट गए थे तो उधर से मोमोज़ भी लेके आए थे ना तो उसकी चटनी रखी हुई थी। अब पाव में लगा के चटनी को सेंकने हैं, उसका जो टेस्ट होता है ना चटनी का, बहुत अच्छे मतलब बना था। और क्योंकि जो हम मार्केट से पाव ख़रीदते हैं तो उसमें चटनी लगाते हैं तो हमारे पास ऑलरेडी थी मोमोज़ की तो हम लोगों ने उसी को लगा के सेंका था। और इनको मोए पाव खाना नहीं होता, इनको चाहिए रोटियाँ तो इनके लिए मैंने रोटियाँ यहाँ पास बना दी हैं। और बच्चे खाना खाने के लिए मतलब बैठे हुए थे तो और पाव सेक देती हूँ उनको। साथ ही साथ मतलब दोनों काम हो रहे हैं, पाव भी सेक रहे हैं और रोटियाँ भी बन रही हैं। तो बच्चों के तीन चार दिन से बोल रहे थे कि मम्मी pav bhaji बनाने के लिए, मैं उनको जब भी बाहर जाता तो गाजर देख के खासकर मम्मी गाजर का हलवा बनाओगा और pav bhaji तो गाजर का हलवा अभी तो नहीं बना, pav bhaji मैंने बना दिया है। देखती हूँ किसी दिन गाजर का हलवा भी बना, बनाऊँगी, क्योंकि गाजर अच्छी आने लगी है तो अभी इसी चीज़ें तो बन, बनना ही है ठंडियों में। तो चलिए फटाफट रोटियाँ बना लेती हूँ। तो चलिए खाना पीना सबका कंप्लीट हो चुका है, थोड़े से पाव बच गए हैं, भाजी भी बच गई है तो ये सब मैं निकाल निकाल के कढ़ाई से रख दूँगी, कल बच्चे खा लेंगे। और फटाफट kitchen साफ़ कर ले, ज़्यादा बर्तन तो हुए नहीं थे, बस थोड़े से ही बर्तन थे तो साफ़ कर लेती हूँ। तो वैसे आज बर्तन साफ़ करने के लिए पानी भी नहीं था, है पानी पर इतना ज़्यादा नहीं है, तो जो ये दोपहर के बर्तन हैं पहले इनको लगा देती हूँ और पहले देखती हूँ टंकी में जाके अगर पानी होगा तो बर्तन साफ़ करूँगी, अगर यूज़ भर के लिए हुआ ना तो फिर बर्तन मैं नहीं साफ़ करूँगी। फिर सुबह जब मतलब मोटर चल जाएगी तभी, वो मोटर ख़राब हो गई है ना जिसकी वजह से थोड़ा सा पानी की प्रॉब्लम है, तो चलिए कोई बात नहीं, वो एक दो दिन में सही हो जाएगा। और यहाँ पास बच्चों का लंच बॉक्स है, इस बंद करके अलग ही रख देती हूँ। और बर्तन मैं रात में नहीं साफ़ करी थी, बस ऐसे ही kitchen मैंने क्लीन क्लीन करके और रख दिया था, क्योंकि पानी था मतलब सुबह फिर यूज़ के लिए होता, वॉश वॉशरूम के लिए लगता है, इसलिए बर्तन मैंने छोड़ दिया था। जो पानी मैं आरओ का फ़िल्टर करूँगी ना, उससे निकाल के फिर मैं बर्तन साफ़ करूँगी।
और ये कपड़े रखे हुए थे तो इनको भी मैंने फ़ोल्ड किया है और अभी टोकरी लेके आई हूँ तो टोकरी में पहले इकट्ठा करके ना सारे कपड़े मैं रख देती हूँ। काफ़ी कपड़े हो गए थे और जब कपड़े में मैंने साफ़ कर लिया तब पता चला इन्होंने मना किया कि मतलब मोटर ख़राब हो गई है तो पर धुल तो गए थे तब तक। तो चलिए कोई बात नहीं, चलता रहता है पानी का काम ही। और बहुत सारे कपड़े हो गए थे बच्चों के, ठंडी वाले खासकर कपड़े। और ये ब्लाउज मैंने दिया था स्टिच करने के लिए तो सिल चुकी हैं, यही मैंने शाम को लेने के लिए गई थी। तो ये एक ब्लाउज मैंने सिलाई है और एक ही जो आप लोग देख रहे हैं ब्लू वाली, तो ये दोनों मैंने स्टिच करवाई है। अभी मैंने उनको मतलब पहन के नहीं देखा कि कैसी सिली है, अभी देखने में तो सही ही लग रही हैं और बाकी का तो पहनने के बाद पता चलेगा। और जो मेरी ये हरी वाली ब्लाउज है ना, इसको मैंने दिया था नाप के लिए, तो ब्लाउज मेरे बहुत अच्छी फिटिंग की है। बाकी का ये मैंने ये साड़ियाँ दी थी इनमें पीको करवाने के लिए, पीको नहीं होके रखा था, फॉल तो लगी थी और पीको नहीं हुआ था। ये सब कपड़े मैं अब रख के आती हूँ स्टोव मतलब अंदर वाले रूम में, फिर कल अलमारी अलमारी में लगा दूँगी। और एक ये सूट पीस है, इसको मैंने ऑर्डर किया था मीशो से, जो आज आ गया है। इसका रिव्यू मैं, मैं आप लोगों को बाद में दूँगी कि कैसा है। फ़िलहाल तो मुझे इसका जो ये कुर्ते का कपड़ा ना बहुत अच्छा है, दुपट्टे का और जो सलवार का कपड़ा है तो मतलब ठीक ठाक ही है, मगर जो सूट पीस है मतलब जो कुर्ते का कपड़ा ना बहुत ही अच्छा है। और इसके बाद मैं यहाँ कपड़े ला के स्टोर रूम में रख दी हूँ। और अभी जो अंदर वाला रूम है यहाँ कोई लेटता है नहीं, तो इसको मैं क्लीन कर देती हूँ। तो सुबह के लिए मेरे लिए ही आसानी होगी, साफ़ सुथरा रहेगा तो वो मतलब वही काम मेरे लिए कम हो जाएगा। तो सुबह ऑलरेडी बहुत सारा काम होता है, तो जितना काम मतलब कंप्लीट रहे रात में उतना ही अच्छा होता है और सुबह के लिए सही भी होता है अगर रात में हम जितना काम कंप्लीट करके लेटे तो। चलिए।
हेलो फ्रेंड्स, तो खाना पीना हम सबका हो चुका है और कपड़े जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा कि पूरे यहीं पास मैंने रख दिए हैं ला के फोल्ड करके, और इनको लगाना है अलमारी में। तो अब मैं नहीं लगाऊंगी, सुबह लगाऊंगी, अभी मैं टेबल में रख दूंगी ले जाकर, और फिर इनको सुबह लगाऊंगी अलमारी में। बिस्तर मैंने ठीक कर दिया है और बच्चे लेट गए हैं। चलती हूँ दूध गर्म करने के लिए, देने के लिए। और टाइम बताऊँ तो दस बज गए हैं, मैं दिखा भी देती हूँ। तो दस बजे का टाइम हो चुका है और आज पानी नहीं था तो बर्तन रखे हुए हैं धुलने के लिए। तो मतलब है इतना नहीं है कि पूरा पानी ख़त्म हो गया, थोड़ा बहुत है।
और इसके बाद फिर से kitchen में आ गई हूँ। थोड़ा सा क्या है कि दूध गर्म करके देना है सबको और पानी भी गर्म करना है, रात के लिए रखना है पानी गर्म करके। तो बच्चों को तो दूध मयंक ने तो सीधे मना कर दिया, क्योंकि उसने बोला कि मेरा पेट ऑलरेडी फुल है, तो उसने दूध के लिए मना कर दिया है। परी को दूंगी चीनी डाल के और इनको दूँगी गुड़ डाल के। तो चलिए थोड़ा सा रखती हूँ पानी गर्म करने के लिए और आज का काम जो है ना वो ख़त्म होता है बस यहीं पे kitchen का। और डेली का हमारा <laughs> जो हाउस वाइफ का खासकर जो होता है ना, यही डेली का काम रहता है। सुबह उठो वही फिर से बच्चों की स्कूल और खाना पीना, फिर वही झाड़ू पोछा, बर्तन और ये काम ना हम लोगों का कभी ख़त्म ही नहीं होता है। आज ये सोचेंगे कि आज ये कब तक काम नहीं करेंगे तो कोई ना कोई नया काम बन ही जाता है। वो तो चलिए कोई बात नहीं है। और दूध मैं ढक के रख देती हूँ, काफ़ी गर्म है अभी तो थोड़ा सा टाइम ठंडा होने में लगेगा। और छोटी छोटी वीडियो मैं आप लोगों के लिए तक लेके आती हूँ अपने घर की जो routine, अपने घर का जो काम करने का तरीका, क्या बनता है अपने घर घर की लाइफ स्टाइल, अपनी लाइफ स्टाइल, तो यही सब मैं आप लोगों के साथ share करती हूँ। तो अगर आप लोगों को पसंद आता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।